नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study With Rahish में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं railway ALP vacancy 2023 के रिगार्डिंग। जैसा कि आप थंबनेल में देख पा रहे होंगे, ब्रेकिंग न्यूज एलपी वैकेंसी आ गया। Rrb Alp new vacancy notice जारी, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में किए गए बड़े बदलाव, अब ये अभ्यर्थी फॉर्म नहीं भर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं। फाइनली रेलवे बोर्ड ने एलपी वैकेंसी के रिगार्डिंग ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है और दोस्तों इसमें बहुत चेंजेस भी किए गए हैं। आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन को क्लियरेंस आ गया है कि कौन अभ्यर्थी फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वहीं दोस्तों आप लोग के मालूम होगा कि कोई भी वैकेंसी आने से पहले यहाँ पे क्लियरेंस जारी किया जाता है कि कौन-कौन अभ्यर्थी फॉर्म में अप्लाई करेंगे, क्या रूल रेगुलेशन रहेगा, ये सारे डिटेल्स जारी किए जाते हैं। और वही दोस्तों आज के डेट में रेलवे बोर्ड ने ऑफिशियल ये नोटिस जारी किया है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे government of India, ministry of railway, railway board, RB number यहाँ पे देख सकते हैं 136 2023 और नई दिल्ली 11/12/2023, यानी दोस्तों आज ही के डेट में नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे महाप्रबंधक पी और यहाँ पे सभी भारतीय रेल एवं उत्पादन इकाइयाँ मानक सूची के अनुसार यहाँ पे देख सकते हैं विषय में मेंशन किया गया है लेवल 2 में सहायक लोको पायलट के पद पर सीधी भर्ती के लिए न्यूनतम निर्धारित शैक्षणिक अर्हता के स्पष्टीकरण, यानी दोस्तों यहाँ पे क्लियरेंस जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं रेफरेंस में लिया गया है जो बोर्ड दिनांक 2015 में नोटिस जारी किए गए थे, उसके बाद 2019 में एलपी की वैकेंसी जारी किए थे उसका है, और बोर्ड दिनांक 28/7/2023 के समसंख्यक पत्र जारी किए गए हैं। यहाँ पे आगे उन्होंने मेंशन किया, देख सकते हैं बोर्ड के दिनांक 28/7/2023 के ऊपर संदर्भित पत्र की ओर आपका ध्यान दिलाया जाता है कि जिसके तहत स्पष्ट किया गया है कि रेलवे बोर्ड के दिनांक 19/10/2015 के संदर्भित पत्र में निहित अनुच्छेद अभी तक लागू है। तो दोस्तों देख सकते हैं जो 2015 में रूल लागू किए गए थे उसी को यहाँ पे फॉलो किया जाएगा। आगे यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया है कि तदनुसार भारतीय रेल स्थापना नियमावली जिल्द यहाँ पे सेक्शन 1 संशोधित संस्करण देख सकते हैं 1989 अध्याय 1 शीर्ष 3 परिवार विभाग के अंतर्गत पैरा 137 के 2 को इसके साथ संलग्न अग्रिम शुद्धि पर्ची के अनुसार संशोधित किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इसमें कुछ संशोधन किए गए हैं और यहाँ पे ललिता आर मेनन का यहाँ पे उपनिदेशक का साइन है। वही दोस्तों आगे उन्होंने पूरा देख सकते हैं सभी जितने भी जनरल सेक्रेटरी होते हैं सभी आरआरबी के यहाँ पे भेज दिया गया है। उन्होंने आगे यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया, देख सकते हैं भारतीय रेल देख सकते हैं Indian railway establishment manual volume 1 revise edition देख सकते हैं 1989। यहाँ पे देख सकते हैं chapter 1 section B sub section यहाँ पे 3 रिक्रूटमेंट एंड ट्रेनिंग यहाँ पे देख सकते हैं। वही ट्रांसपोर्टेशन पावर डिपार्टमेंट का है assistant loco pilot and diesel electrical. यहाँ पे देख सकते हैं आपको असिस्टेंट लोको पायलट के अंतर्गत दो प्रकार के वैकेंसी आते हैं, एक डीजल आता है एक इलेक्ट्रिकल आता है, और आपसे प्रेफरेंस मांगा जाता है कि आप कौन में जाना चाहते हैं। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं एडवांस करप्शन स्लिप देख सकते हैं दो सौ चौरासी है और पैरा एक सौ सैंतीस के बी में यह मेंशन किया गया है। Qualification E T C direct recruitment will be as under. और दोस्तों देख सकते हैं इसी पैरा के अंदर में आप लोग का यहाँ पे क्वालिफिकेशन फिक्स किया गया है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे रखा गया है, देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन पास होना चाहिए प्लस, यानी उसके बाद में आपके क्वालिफिकेशन क्या क्या होना चाहिए नीचे पूरा मेंशन किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ITI respect trade act apprenticeship, तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे आईटीआई होना चाहिए या एक्ट अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। वही दोस्तों आपको एक्ट अप्रेंटिसशिप जो है अगर रेलवे डिपार्टमेंट के अंतर्गत किए हैं तभी मान होगा, अगर बाहर में अगर अगर आप एक्ट अप्रेंटिसशिप किए हैं तो आपको मान नहीं होगा। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं diploma in mechanical electrical electronics automobile engineering in lieu of ITI, यानी दोस्तों आपके पास में अगर तीन वर्षीय डिप्लोमा है जो कि मैकेनिकल से हो या इलेक्ट्रिकल से हो या इलेक्ट्रॉनिक्स से हो या ऑटोमोबाइल से हो, इन सभी ट्रेडों में अगर आप डिप्लोमा कर रखे हैं तो आप एलिजिबल होंगे एलपी पोस्ट के लिए। वही दोस्तों वही दोस्तों यहाँ पे नोट में देख सकते हैं specified trades of purpose of above are follows. यहाँ पे देख सकते हैं पूरा आईटीआई जितने भी ट्रेड हैं यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है। आपको एक एक करके यहाँ देख सकते हैं। आप अगर आईटीआई फिटर से करते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिकल वाले एलिजिबल हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए यहाँ पे वो भी यहाँ पे एलिजिबल है। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं डी नंबर में नंबर देख सकते हैं mill bed maintenance mechanic eligible है, मैकेनिक रेडियो एंड टीवी से अगर आप करते हैं तो भी एलिजिबल है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक आपको यहाँ पे एलिजिबल है। वही दोस्तों मैकेनिक मोटर व्हीकल वाले कैंडिडेट भी यहाँ पे एलिजिबल होंगे, वायरमैन यहाँ पे एलिजिबल होंगे, ट्रैक्टर मैकेनिक यहाँ पे एलिजिबल होंगे, आर्मेचर कॉइल बाइंडर ये अभ्यर्थी यहाँ पे एलिजिबल होंगे। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैकेनिक डीजल, दोस्तों डीजल वाले तो एक ईयर का पोस्ट होता है, लेकिन दोस्तों आईटीआई ट्रेड यहाँ भी आपको मान है, यानी मैकेनिक डीजल से आप करते हैं तो आपको एलपी के लिए एलिजिबल माना जाएगा। वही दोस्तों वही दोस्तों यहाँ पे हीट इंजन के कैंडिडेट भी एलिजिबल होंगे, टर्नल मशीनिस्ट और रेफ्रिजरेशन एंड एसी मैकेनिक भी एलपी के लिए एलिजिबल होंगे। यहाँ पे नोट में देख सकते हैं combination of various stream of trade engineering discipline from recognised institute in lieu of ITI will be allowed. यानी दोस्तों आईटीआई के स्थान पर आप इंजीनियरिंग में आप स्नातक किए हुए हैं तो आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे degree in engineering discipline as above will also acceptable in lieu of diploma engineering. अगर दोस्तों आप डिप्लोमा इंजीनियरिंग के स्थान पर आप इंजीनियरिंग किए हुए हैं और उसे अगर आप रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से किए हुए हैं तो आपको यहाँ पे मान होगा। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये जो डेटेड है यहाँ पे देख सकते हैं अथॉरिटी रेलवे बोर्ड के लेटर नंबर यहाँ पे पूरा मेंशन किया गया है, इनके अनुसार ये सारे कैंडिडेट एलिजिबल होंगे।
तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी खबर है, आप लोग का एलपी का वैकेंसी बहुत ही जल्द जारी होने वाला है। आपको यहाँ पे जो वैकेंसी है जनवरी में 100% आपको बता रहा हूँ, 100% जनवरी में आप लोग का यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी होने जा रहा है।
वही दोस्तों अगर आप हिंदी में यहाँ पे अगर पढ़ना चाहते हैं पूरा यहाँ पे ट्रेड, तो यहाँ पे एक बार भी पढ़ देता हूँ। जैसे मैं देख सकते हैं फीटर, इलेक्ट्रीशियन, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक हो गया, मिल राइट अनुसरण मैकेनिक हो गया, मैकेनिक रेडियो एंड टीवी हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक हो गया, मैकेनिक मोटर वाहन के लिए हो गया, वायरमैन हो गया, ट्रैक्टर मैकेनिक हो गया, आर्मेचर कॉइल वाइंडर के भी एलिजिबल है, मैकेनिक डीजल के भी एलिजिबल है, उष्मा इंजन के भी यहाँ पे एलिजिबल है। वही दोस्तों यहाँ पे टर्नर हो गया, मैकेनिस्ट हो गया, रेफ्रिजरेशन एंड एसी हो गया। और दोस्तों यहाँ पे पॉइंट नंबर टिप्पणी में दिया गया है आईटीआई के स्थान पर मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर आप इंजीनियरिंग कर रखे हैं तो वो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। वही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इंजीनियरिंग में डिप्लोमा के स्थान पर अगर आप इंजीनियरिंग विषय में डिग्री भी स्वीकार होगी, यानी दोस्तों यहाँ पे डिग्री कोर्स किए हैं अगर आप, तो आपको भी मान होगा। तो दोस्तों फाइनल।